पहले जब हम ओबरा में ब्रांच मैनेजर थे, हम स्टेट बैंक ओबरा में दो साल ब्रांच मैनेजर थे, बहुत बड़ी ब्रांच है। जब हम ओबरा में ब्रांच मैनेजर थे तो हमारे ब्रांच में एक सज्जन आए, उजला कुर्ता, उजला पैजामा, उजला गमछा और उजला जूता, सब चीज उजला, ऊपर से लेकर नीचे तक उजला। नेता के रूप में हमारे ब्रांच में, चैम्बर में हमारे पास प्रवेश किए। उसमें हम अपने ब्रांच मैनेजर के केबिन में बैठे हुए थे। वो बोलते हैं कि सर हमें, हमारे पिताजी पेंशनर हैं, उनको लोन लेना है। मैंने उनको बोला कि देखिए पिताजी को लोन लेना है तो पिताजी को कल लेते आइएगा, हम उन्हीं से बात करेंगे, हम आपसे बात नहीं कर सकते हैं। जिनको लोन चाहिए उनसे हम बात करेंगे, उनको लेते आइएगा। बोले ठीक है सर, हम कल लेते आएंगे। वो ब्रांच से बाहर निकलने निकलने लगे। मैंने उनसे पूछा, बुलाया कि आइए आइए सुनिए इधर नेताजी, नेताजी आइए इधर। नेताजी फिर आए हमारे चैम्बर में। मैंने पूछा नेताजी आप क्या काम करते हैं? तो नेताजी ने बोला कि सर हम नेतागिरी करते हैं। तो मैंने बोला कि हाँ आप तो दिखाई पड़ रहे हैं कि आप नेतागिरी करते हैं, कौन से पार्टी के नेता हैं? उन्होंने बोला कि सर हम बसपा पार्टी के नेता हैं। मैंने उनको बोला कि देखिए नेताओं में इतना, नेतागिरी में इतना बहुत ज्यादा अपार संभावनाएं नहीं है। पांच साल में एक बार चुनाव होता है, बीसों पार्टियां रहती हैं, सैकड़ों दावेदार होते हैं, एक आदमी पांच साल के लिए एमएलए एमएलए बनता है। आपका नंबर कब आया है, आएगा पता भी नहीं है। नेता, नेता में इतना भविष्य नहीं है। तो बोले सर हम तो पढ़े लिखे हैं, एजुकेशन लिए हुए हैं, लेकिन हमारे पास कोई नौकरी नहीं मिली। तो मैंने उनको बोला कि हम आपको इनकम का एक स्रोत बता रहे हैं, लेना चाहते हैं? उन्होंने बोला हाँ सर लेना चाहते हैं। तो मैंने कहा कि हम अपने अभी ब्रांच मैनेजर की केबिन में बैठे हुए हैं, बीएम ब्रांच मैनेजर की चैम्बर पर बैठ, मैं कुर्सी पर बैठे हुए हैं, अभी तो आपको नहीं बता सकते हैं। हम साढ़े आठ बजे अपने आवास पर जाते हैं, आप आ जाइएगा। वो हमारे आवास पर आते हैं साढ़े आठ बजे रात में, हालांकि दस मिनट पहले आते हैं, बिफोर पहुंच गए, हमारे पास बिफोर पहुंच गए, आते हैं। उनको मैंने आरसीएम का मार्केटिंग प्लान दिखाया, आरसीएम का विजन दिखाया, आरसीएम का मिशन दिखाया। उन्होंने तुरंत स्वीकार कर लिया और तन मन धन से पूरे समर्पण भावना के साथ जी रहे हैं, जी, सीखना शुरू कर दिए, टाल मटोल नहीं किए, if but लेकिन किंतु परंतु नहीं किए, लगातार सीखते गए, सीखते गए, सीखते गए। अब मात्र ढाई साल में गौर से सुनिएगा, मात्र ढाई साल में उन्होंने स्टार पर्ल जैसी पिन हासिल किया, स्टार पिन पर्ल जैसी पिन हासिल किया और अभी 12 लाख की ब्रेजा कार से चल रहे हैं। एक बेरोजगार आज 12 लाख की ब्रेजा कार से चल रहे हैं और उन्हीं की जुबानी उनको हम लोग बोलते हैं ओबरा नरेश, ओबरा किंग। तो आप लोग की जोरदार तालियों के बीच में हम आदरणीय शशि पटेल नेताजी को हम इनवाइट करते हैं। नेताजी आपका welcome है, स्वागत है आपका, जरा welcome है आप लोग का, आपका सभी लोग को साथ एक जबरदस्त तालियां बजाएंगे।
स्वागत है sir, स्वागत है।
Welcome welcome Shashi ji, welcome.
Thank you sir, thank you so much sir. और ये मेरा सौभाग्य कि आप हमको नरेश बोल दिए, और ना दुर्भाग्य था कि आरसीएम से पहले मैं अपने जीवन को यूं ही गुजार रहा था। और शुरुआती ज्वाइनिंग जब मेरी हुई थी तो मैं सच में ये बात घटना ये सत्य है कि एक्सीडेंटली आरसीएम बिजनेस मेरे जीवन में आया। तो जब मेरे जीवन में आया तो उससे पहले मैं पढ़ाई लिखाई किया, मैंने डबल एम ए किया, तमाम आईटीआई एंड डिप्लोमा करने के बाद मैं इस बिजनेस का बेरोजगार था और आज भी वो सर्टिफिकेट मेरे अलमारी की शोभा बना के रखा हुआ है। इतनी साल पढ़ाई लिखाई करने के बाद आ, कुछ जीवन में हासिल नहीं कर पाया, क्योंकि जिंदगी में एक बात बताया जाता था कि नौकरी कर लोगे तो जीवन सक्सेस हो पाएगा, लेकिन सफलता का मतलब कोई नहीं बताता था। शुरुआती ज्वाइनिंग जब मेरी हुई तो मैं सच में <clears throat> पिताजी के पेंशन लोन के खातिर बैंक में गया था। तो बैंक में बैंक में एक व्यक्ति थे जो मेरे बहुत पुराने परिचित थे और उनको मैं बहुत बचपन से देखते आ रहा था, रमेश जी थे। और मैं उनके घर पे गया था अपने बैंक को लोन को लेने के लिए, क्योंकि बताया हम क्योंकि मेरे दिमाग में यह था कि कि लोन लेने के लिए कुछ ना कुछ देना पड़ता है, घूस देना पड़ता है, डोनेशन देना पड़ता है। तो हम सोचे कि चलो भाई अगर बिना अगर डोनेशन के काम हो जाएगा थोड़ा कम डोनेशन देना पड़ेगा। तो हम गए थे उनके घर पे, तो वहां पे एक व्यक्ति बैठे हुए थे कोट पैंट पहन के। तो पता नहीं मेरे दिमाग में क्या था कि हमको लगा कि अब तो फंसे बेटा तुम, क्योंकि काला कोट पैंट पहन के बैठे थे और टाई पहन के बैठे थे, तो हम पक्का समझ गए कि पक्का कोई ना कोई नेटवर्क मार्केटिंग से होंगे, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग की जो थिंकिंग मेरे दिमाग में थी वो चीट एंड फंड वाली थी। मैं सोचता था फंसने फंसाने का व्यवसाय है, लेकिन जब बैठे थे तो हालांकि उन्होंने मेरे को बैठाया और बोला कि बैठिए आपसे कुछ बात करनी है। हम बोले भैया मेरे को आपसे कुछ बात करनी है। तो बोले अच्छा बैठिए बैठिए। तो उन्होंने मेरे को बोला कि आप एक सिस्टम जानते हैं? हम बोले कौन सा सिस्टम? तो उन्होंने बताया कि एक सिस्टम है, आप इनसे सुन लीजिए, ये अनिल सर हैं, वाराणसी के हैं। तो हम बोले आप तो फंसे। तो मेरे दिमाग में था कि भाई लोन लेना है तो करता मरता क्या नहीं करता। तो मैं कहा कि चलो भाई सुन ही लेते हैं, हमारे सर बताइए। तो अ, अ, अनिल सर, मैं चाहता हूँ सर के लिए बार क्लैपिंग कर दीजिए। उनके माध्यम से अ, अ, मेरे को प्लान बताया गया। उस प्लान में मैंने ये देखा कि उन्होंने सारा प्लान मेरे को बताया और उस प्लान में मैंने ये देखा कि कुछ लग नहीं रहा है और इतना अच्छा लगता है कि इतना अच्छा मेरे को लगा कि अगर घूस ना देना होगा, खाली खरीदारी करके लोन मिल जाए तो क्यों ना लोन लेना चाहिए। तो मैं हालाँकि ज्वाइन कर लिया। अगले ही दिन मैंने इस बिज़नेस को ज्वाइन किया और ज्वाइन करने के बाद सर वाराणसी जा रहे थे, उसमें मैनुअल ज्वाइनिंग हो रही थी तो मैंने सर को अपना पेपर दिया तो एक महीने बाद मेरी केवाईसी ओके हुई। और ठीक अगले ही दिन मेरे दिमाग का ऑपरेशन करवाने के लिए आदरणीय एसपी वर्मा सर से मेरे को मिलवाया मिलवाया गया और क्या कह के मिलवाया गया कि भैया लोन देने की मेरी हैसियत नहीं है, आप वहाँ जाएँगे तो ही आपको लोन मिल जाएगा। तो हमको क्या पता कि मेरा चीर फाड़ करने के लिए वहाँ ले जाया जा रहा है। तो हालाँकि मैं गया, जाने के बाद वर्मा सर से मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने यही बात बोला कि भैया देखिए आप क्या करते हैं, जो अभी सर बताए वो सारी बात सर मेरे को बताए और मेरे को घर पे बुलाया और रात को आठ बजे सर मेरे को बुलाए और बैंक से छुटने के बाद मैं सर के घर पे गया, मतलब बैंक से जब सर छुट्टी हुए तो मैं सर के घर पे आठ आठ बजे गया। मेरे दिमाग में कुछ नहीं था, बस एक चीज सोची, मैं सोचा कि आखिर एक एसपी वर्मा सर जो है, एक स्टेट बैंक ब्रांच मैनेजर, वो क्यों मेरे को आठ बजे रात में बुला रहे हैं, और जबकि उस समय एक बैंकर्स का समय होता है रिलीफ का, आराम करने का, तो वो क्यों मेरे को बुला रहे हैं। तो हालाँकि मैं गया इस बिजनेस सर के पास, तो सर मेरे को यही बात बताया कि यहाँ सीखना है, टिकना है, चंपालाल से बचना है, और कुछ बहुत सारी चीजें आरसीएम बिजनेस की बातें मेरे को बताए। और उस समय से सर का ये पेटेंट वर्ड है। और सर मेरे को कुछ कैसेट दिए, जैसे कि रोड मैप दिए, आदरणीय अनिल सर के माध्यम से मिला मेरे को, लक्ष्य पर निगाहें मिला, निर्णय की ताकत मिला। तो अगले ही दिन मेरे पे मेरे पे फोकस हुआ अनिल सर का, और बोले कि सर आपको एक कैसेट सुनना है। तो मैंने सर का के बातों को माना और कहा नहीं जाता कि इस बिजनेस में किसी व्यक्ति को, वर्मा सर कहते हैं कि इस बिजनेस में किसी व्यक्ति को लाना मात्र दस परसेंट रोल है, दस परसेंट रोल है, नब्बे परसेंट रोल क्या है, इस व्यक्ति का सही निर्माण करना। नब्बे परसेंट रोल है कि उस व्यक्ति का सही निर्माण करना। और मैं भाग्यशालियों के आदरणीय एस पी वर्मा सर, आदरणीय अनिल शर्मा सर के माध्यम से मेरे जीवन का निर्माण हुआ इस बिजनेस में। तो मेरे को जब कैसर दिया गया तो मैं उस कैसर सुना और अगले दिन अनिल सर का फोन आता है, कहते हैं जय आरसीएम, तो मेरे अंदर से आवाज आती है कि सर जय आरसीएम। और सर मेरे को अमीरी का कुत्ता काट लिया है सर, मतलब कैसेट को सुनने के बाद एक अंदर से एनर्जी पावर अंदर से उभरी और आ, सर समझ गए कि पक्का कैसेट सुन लिया तब इसके अंदर की एनर्जी पावर बढ़ के आज मेरे से बात कर रही है। समय समय पर एसपी वर्मा सर का एजुकेशन मेरे साथ पूरा सपोर्ट रहा। और मुझे याद आता है कि वो दिन जब 10 बजे रात में, 12 बजे रात में, जहाँ पे जो सब कुछ सर था, सर के पास था, आदरणीय एसपी वर्मा सर के पास सब कुछ था, लेकिन फिर भी 10 बजे रात में, 12 बजे रात में हम लोग को बैठा बैठा के, बैठा बैठा के ओबरा में अपनी फैमिली का पूरा समय हम लोग को दिया करते थे, पूरा का पूरा समय दिया करते थे जो व्यक्ति अपनी फैमिली को देता है। तो हमको याद है द सीक्रेट हम लोग बैठ के रात में 12 बजे देखते थे, 1 बजे देखते थे, और सर मतलब नींद भी नहीं सर को आता था, मतलब सर के अंदर मैं वो चीज देखता था हम लोग सिखाने की। और 12 बजे रात में सभी के लिए टाइम देते थे, न कि मेरे लिए बल्कि सभी के लिए टाइम दिए वो। और बहुत कुछ उस समय मेरे जीवन के साथ हुआ। मेरा निर्माण करने में, मेरे ग्राउंड वर्किंग करने का मतलब निर्माण करने में मेरे साथ ग्राउंड वर्किंग किए आदरणीय अनिल शर्मा सर। मैं क्या बताऊं, आदरणीय वर्मा सर ने ज़िम्मेदारी दिया कि सर आप इनको आगे बढ़ाना है। तो वो मेरे साथ, मैं क्या बताऊँ सर के, सर को, सर के बारे में, हमारे साथ कभी नदी के उस पार, कभी जुगल, मतलब कि जो प्योर ग्रामीण अंचल क्षेत्र है वहाँ पे जा जा के मेरे साथ वो ग्राउंड वर्किंग किए। और मैंने, मैं उनके संघर्षों को मतलब बुला के भी बुला नहीं जा सकता है, क्योंकि वो वहाँ तक का पानी नहीं मिलता था तो हम लोग नदी तक का पानी पिए और बाइक की यात्रा किए। मेरे बाइक दो दो बार सीज हुई, मतलब कि कभी भी आ जाए, मतलब मतलब वो संघर्षों के दिन मैं बता नहीं सकता हूँ। वो ग्राउंड वर्किंग मेरे साथ करके मेरे की, मेरी पात्रता को बढ़ाने का काम, मेरे को सिखाने का काम, बहुत कुछ मेरा दर्द उन्होंने लिया, मतलब मेरा दर्द उन्होंने लिया और मेरे को आराम दिया। और कहा जाता नहीं कि कामयाबी दर्द के कोख से पैदा होती है, लेकिन एक ऐसा समय आया जब मेरे जीवन में एक पिक पॉइंट आया और कहा जाता है कि इस बिजनेस में आने के लिए, आने से पहले मैं एक चीज सोचा कि आदरणीय एसपी वर्मा सर ने मेरे नाम के आगे सर लगाए, शशि सर। तो मैं बोला अरे यार इतना सम्मान यहाँ पे, हालाँकि मेरा प्रोफेशन राजनीति से था, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। और एक ऐसा समय आया जब ओबरा में एक वीकली मीटिंग की शुभारंभ हुई और वीकली मीटिंग का शुभारंभ करने के लिए एक बहुत ही बड़े व्यक्ति आए और वो भी बैंक से थे, वो भी बैंक से थे और वो कोई और नहीं, आज हमारे बीच बैठे हुए आदरणीय राजकुमार सर। मैं चाहता हूँ सर के लिए भी क्लैपिंग कर दीजिए। सर आए और उस प्रोग्राम में मेरे को माला से सम्मानित किया गया। उस प्रोग्राम में क्यूज रखा गया था कि आप जो ढाई हजार बिजनेस वॉल्यूम कर लेगा, पैंतीस सौ, जो पैंतीस सौ बिजनेस वॉल्यूम कर लेगा उसका सेलिब्रेशन होगा। तो उनके मैंने मेरा पैंतीस सौ सेलिब्रेशन करवाने के लिए करवाया गया, मैं किया नहीं, जबरदस्ती मेरा परचेजिंग करवाया गया और मेरा सेलिब्रेशन हुआ और आदरणीय राजकुमार सर के माध्यम से हुआ। और जब सर नीचे उतर रहे थे तो कंधे पे मेरे हाथ रखे और बोले कि शशि घबराना नहीं, मैं आपका साथ दूँगा और ये वादा है कि आप बहुत आगे इस बिजनेस में जाएँगे। और जो कंधे पे हाथ रखने का जो स्वभाव था ना सर, वो बिल्कुल अपनेपन से बढ़कर था और वो मेरे जीवन में स्टार्टअप करवाया। और मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि समय समय पे ऐसे ऐसे अपलाइन का साथ मिलते गया और मेरा निर्माण होते गया। एक पहली मुलाकात एक और बड़े व्यक्ति से हुई जो भी बैंक से थे और उन्होंने 12 साल यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की नौकरी को करके रिजाइन किया, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की नौकरी को करके रिजाइन किया। उनका नाम डी कुमार सर है। मैं चाहता हूँ सर के लिए भी एक क्लैपिंग कर दीजिए, जोरदार क्लैपिंग कर दीजिए। डी सर से जब मेरी मुलाकात हुई तो पता नहीं क्या उनकी बातें मेरे को समझ में आई, मतलब कि कुछ समझ में आया, बहुत सारी बातें सर बता, लेकिन एक चीज समझ में आया कि आरसीएम को, आरसीएम को करने के लिए जोश और जुनून की जरूरत पड़ती है। बहुत सारे कम संख्या बैठी थी और शुरुआती दिनों से ही डी सर चार पाँच लोगों की मीटिंग लिया करते थे। हमको याद है वर्मा सर के घर पे ज्यादा नहीं दस बारह लोगों की मीटिंग लेने के लिए आदरणीय डी कुमार सर आए थे और उस समय हम टीका लगा के आए थे क्योंकि हम पूजा बहुत करते थे, हनुमान चालीसा बहुत पढ़ते थे, तो टीका लगा के आए थे।
तो डी सर का जो नज़र था ना, वो मेरे नज़र से टकराया और जब डी सर जाने लगे तो मेरे अनिल सर से गुफ्तगू हुई और अनिल सर से बात हुई। अनिल सर से वो बोले कि वो जो टीका वाला लड़का है ना, वो कौन लड़का है, वो काम करेगा। तो टीका वाला जो लड़का था, वो जो शब्द था, उसको मिटाने के लिए हम बोले, सर, टीका वाला लड़का मेरा मेरा क्यों नाम लिए? मेरा टीका वाला क्यों? मेरा नाम तो शशि है, वो टीका वाला लड़का क्यों बोले मेरे को? तो वो जो टीका वाला शब्द था, उसको मिटाने के लिए, उस शब्द के मतलब सर के दिमाग से हटाने के लिए मैंने टीका लगाना बंद कर दिया। और बस जब भी सर के सामने गया, सर बोले कि हंड्रेड परसेंट प्रोडक्ट यूज़ करना है तो मैं पूरा कपड़ा मतलब शुरुआती दिनों में मैंने डायमंड क्लब शुरू किया तो अनिल सर से मैंने बनारस से पूरा कपड़ा मंगाया, जूता, आरसीएम का जूता, आरसीएम का मोजा, आरसीएम का अंडरवियर, गंजी, पर्स, सब कुछ आरसीएम का मैंने मंगाया। और ये मंगाने के बाद आ, मैं सर के सामने टीका लगाना बंद कर दिया, पैंट शर्ट आरसीएम का पहनना शुरू कर दिया, सूट टाइप पहनना शुरू कर दिया और मैं सर के नज़र में आया। मैं आया था पैसा कमाने के लिए, लेकिन मैं, आ, मेरी मैं चाहता था कि मुझे मेरे नाम से लोग जाने और मेरे अंदर एक चीज शुरू से थी कि मेरे को मेरे नाम से लोग जाने। धर्मेंद्र सर से पहली मुलाकात वर्मा सर के घर से हुई थी और अनिल सर वहाँ टीका लगा के मेरे को मतलब मेरे जो नाम दिए मैंने उसके लिए बहुत कुछ किया, सर के नज़र में आने के लिए बहुत कुछ किया। और कहा नहीं जाता कि कहा जाता है कि आरसीएम को करने से मायने ये नहीं रखता कि आरसीएम आरसीएम को करने कर रहे हैं मायने ये नहीं रखता आरसीएम को अपने अंदर कितना डाल रहे हैं ये मायने रखता है। और समय समय पे मैं क्या बताऊं सर, एक जो बहुत बड़ी चीज है ज़िम्मेदारी आरसीएम बिज़नेस में, अनिल सर के माध्यम से जो भी कसर दिया गया, जो भी वर्मा सर कहते थे, जो भी आदरणीय डी कुमार सर कहते थे, उसको समय समय पे मैंने मैं पूरा किया। मेरे बोल मेरे को बोले कि आपको कैसे सुनना है, सुनना मैंने। मेरे को बोला कि किताब पढ़ना है, पढ़ा मैंने। वो सारा काम किया जो सर ने बोला। और ज़िम्मेदारी एक ऐसी चीज है जो व्यक्ति को फर्श से अर्श पे खड़ा कर सकती है और इस बिज़नेस में जो व्यक्ति ज़िम्मेदारी लेगा वही आगे बढ़ेगा। मेरा सपना था कार से चलने का, मैं आज इस बिज़नेस के दम पे कार मेंटेन कर रहा हूँ। बारह लाख की विटारा भेजा मैंने अभी जनवरी पंद्रह जनवरी को 2021 को मैंने परचेज की। मेरा सपना था अच्छी इनकम लेने का, मेरा सपना था कि मेरे को लोग जाने, लेकिन इस बिज़नेस से मैंने हाईएस्ट इनकम साठ हजार रुपए जैसी हाईएस्ट इनकम ली। टोटल अगर बिज़नेस की इनकम की बात करें तो इस बिज़नेस से मैंने लगभग उन्नीस लाख छिहत्तर हजार रुपए अब तक मैंने अर्निंग अर्निंग कर चुका मैं। और मेरा टारगेट बहुत बड़ा है इस बिज़नेस में, क्योंकि पहले तो सपना देखते थे तो सच होने के कोई आसार नजर नहीं आते थे, फिर सपना देखते थे तो टूट तुरंत जाते थे कि कोई, क्योंकि कोई रास्ता ही नहीं था। लेकिन आज दिखता है सपना और आज सब होते भी नजर आते हैं। मेरा टारगेट है 2025 स्टार रूबी, और अब जो इंडीवर गाड़ी से जो आदरणीय डी कुमार चल, चल, चलते हैं वो 40 लाख की नहीं अब 70 लाख की हो गई है। वो गाड़ी मेरा 2025 में मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है और मैं लूंगा, लेकर रहूंगा। एक कहावत नहीं है कि जहां चाह है वहां राह है।
चाहत आपकी कितनी है इस बिज़नेस में, और चाहत जितनी बड़ी होगी, क्यूरियोसिटी उतनी बड़ी होगी और उतना तेज़ी से आप आगे बढ़ेंगे। और बस एक ही बात कहेंगे सर कि आप मानते हैं कितना है, आरसीएम बिज़नेस करते हैं कितना मायने ये रखता है कि आरसीएम बिज़नेस को मानते कितना है। जैसे एक लड़के को एक लड़की से प्रेम होता है तो उस लड़की को पाने के लिए वो लड़का सारा शिद्दत एक कर देता है। एक पिता को एक बच्चे से प्रेम होता है तो उस बच्चे के लिए हर वो सपना पूरा करता है, अपनी ज़िंदगी को भले से ही अगर कठिनाइयों में गुजारता है, लेकिन उस बच्चे की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के दिन रात एक करता है। एक पति को पत्नी से प्रेम होता है, एक पत्नी को पति से प्रेम होता है, और जो प्रेम, ये वाला प्रेम है ना, वो प्रेम आप आरसीएम से कितना करते हैं। और जितना ये प्रेम करेंगे उतना ही आप इस बिज़नेस में आगे बढ़ेंगे और उतना ही आप इस बिज़नेस को करने की ठानेंगे और इतना ही आप इस बिज़नेस में कामयाब होंगे। एक छोटी सी बात के साथ मैं अपने शब्दों को स्थगित करूँगा कि चलता चल मंजिल मिलेगी, दूर है तो क्या हुआ, वो अंधेरे क्या करेंगे, तू दीप जलता हुआ, लक्ष्य ना ओझल होने पाए, कदम बढ़ाकर चल, मंजिल तुझे ज़रूर मिलेगी, आज नहीं तो कल, आज नहीं तो कल, आज नहीं तो कल। मैं बहुत भाग्यशाली व्यक्ति हूँ कि इस मिरेकल सेशन में आदरणीय राजकुमार सर का, आदरणीय एसपी वर्मा सर का, आदरणीय संजय सर का, आदरणीय अनिल शर्मा सर का और आदरणीय दिनेश सर का।
म्यूट हो गए हैं।
ऑडियो सर बंद हो गया।
म्यूट हो गए हैं आप। म्यूट हो गए हैं, म्यूट हो गए हैं।
आपका माइक ऑफ़ हो गया है शशि सर। फिर से ऑफ़ हो गया।
जी जी।
फिर से फिर से हाँ बोलो।
आ, मैं लास्ट बात मैं यही बोलूँगा कि सर मैं बहुत भाग्यशाली व्यक्ति हूँ कि इतने बड़े बड़े शख्सियत का आज सीखने का मौका मिलता था, जिनको मैंने देखा भी नहीं था, आज उनको देखने का मौका, सीखने का मौका मिलता है। और यहाँ पे जितने व्यक्ति धुरंधर बैठे हुए हैं तो सब के सब धुरंधर है। मैं क्या बताऊँ, एक एक शब्द जो निकलता है ना वो लाख ने करोड़ की होती है। और ये बात मैं अपने जीवन में उतारता हूँ, इम्प्लीमेशन करता हूँ। निश्चित रूप से सर इस बिज़नेस में 2025 में मैं स्टार भी बनूँगा, इंडीवर गाड़ी से चलूँगा, आप सबका सानिध्य है तो पूरे टीम के साथ अचीवमेंट लूँगा। Thank you so much sir. जय आरसीएम सर, जय RCM. Thank you sir, thank you sir.
Thank you thank you ज़बरदस्त तालियाँ सर के लिए, शशि सर के लिए
बहुत बढ़िया बहुत
धन्यवाद धन्यवाद बहुत
ज़बरदस्त तालियाँ ज़बरदस्त तालियाँ।
बढ़िया शशि सर, ग्रेट।
एक जबरदस्त ताली शशि जी के लिए।
बहुत बेहतरीन बहुत बेहतरीन बहुत बेहतरीन। बस सीखना है, टिकना है, चंपालाल से बचना है और एक हज़ार भी रोज करना है।
Yes sir yes sir.
ये चूँकि अब समय अलाउ नहीं कर रहा है और ज़्यादा समय हो गया है और इसी साथ हम अपनी वाणी को विराम देता हूँ और आप लोग की जोरदार तालियों के बीच में हम सारे साथी को अनम्यूट कर रहे हैं और।